नमस्कार दोस्तों, मैं इंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल टेक एंड टारगेट पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों एक बार फिर से Infosys ने ऑफ कैंपस ड्राइव लॉन्च कर दिया है। हाँ दोस्तों, इस बार फिर से एक बार आपको Bulk Hiring देखने को मिलने वाली है और दोस्तों हायरिंग होने वाली है 2021, 2022, 20 एंड 19 बैचेस की। बट दोस्तों इस बार क्या कोई परसेंटेज क्राइटेरिया है या नहीं, will they upgrade the package this time, eligibility criteria, selection process. दोस्तों सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है क्या इस बार पैकेज इंप्रूव होगा या नहीं होगा, क्योंकि ये जो हायरिंग होने वाली है दोस्तों थर्ड या फोर्थ फेज हायरिंग है, मोस्ट प्रोबेबली थर्ड फेज की हायरिंग होने वाली है Infosys की। और दोस्तों अभी तक जो पैकेज वो आ रहा था वो दोस्तों आ रहा था 3.6 एलपीए। तो क्या इस बार पैकेज इंप्रूव होगा या नहीं होगा, तो दोस्तों ये भी मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। बट उससे पहले मैं दोस्तों आपको हायरिंग का अपडेट दे देता हूं जो Infosys की साइट से पोस्ट की गई है। तो दोस्तों Infosys के ऑफिशियल एम्प्लॉय ने पोस्ट कर दिया है, अभिषेक वर्मा ने। He is member education training and assessment at Infosys. Dear connection, Infosys is hiring graduates of 2019, 20, 21 and 22 for the role of system engineer and operation executive. यहां दोस्तों इन्होंने मेंशन कर दिया है कि system engineer and operation executive role के लिए हायरिंग होने वाली है। अब मैं दोस्तों आपको लास्ट डेट भी इन्होंने मेंशन कर दिया कि first of March is the last date. यहां दोस्तों इन्होंने लिंक्स मेंशन कर दिए हैं। अगर दोस्तों आपको सिस्टम इंजीनियर रोल के लिए अप्लाई करना है तो दोस्तों आपको ये फॉर्म भरना है। यहां दोस्तों आपको चेक इन करना है और एक्सेप्ट बटन पर क्लिक कर देना है। बट मैं आपको पहले ही बता देता हूं कौन-कौन एलिजिबल होने वाला है। यार अगर आप सिस्टम इंजीनियर रोल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो अगर आप बीई के हो, बीटेक के हो, एमई के हो, एमटेक के हो, इन एनी डिसिप्लिन मींस अगर आप कोई भी ब्रांच के हो, that is civil, mechanical, chemical, chemical, CS, IT, EC, triple E, कोई भी ब्रांच को आप सभी एलिजिबल हो। अब अगर आप ऑपरेशन एग्जीक्यूटिव के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आप बीसीए कैंडिडेट होने चाहिए हो या फिर BSc candidate, bachelor of commerce, BCom only 2020 and and 2021। Operation executive में अगर आप डिप्लोमा के स्टूडेंट हो, CS, electronic and communication, electrical and electronics, information technology, यहां दोस्तों साफ साफ मेंशन कर रखा है कि कोई बैकलॉग नहीं होनी चाहिए। पैकेज दोस्तों इन्होंने 3.6 एंड 2.22 मेंशन कर रखा है। परसेंटेज क्राइटेरिया दोस्तों इन्होंने यहां मेंशन नहीं कर रखा, बट दोस्तों यहां जो परसेंटेज क्राइटेरिया अभी इस साल भी आपका ये वाले फेज में भी दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली आपका 60% होने वाला है। हाँ दोस्तों 60% होने वाला है। इन्होंने दोस्तों एक चीज और मेंशन कर रखी है, candidate should not have participated in the Infosys limited and और Infosys group company such as Infosys BPM selection process in the last 6 months. दोस्तों लास्ट 6 मंथ्स में आपने कोई भी Infosys की हायरिंग में अप्लाई ना किया हो, ये भी आपको क्राइटेरिया फॉलो करना है। तो दोस्तों यहाँ बीकॉम के लिए, इंजीनियरिंग के लिए, डिप्लोमा के लिए एंड बीएससी बीसीए स्टूडेंट्स के लिए हायरिंग होने वाली है। अब आप सभी का एक सबसे बड़ा क्वेश्चन होगा कि सर एग्जाम पैटर्न और सिलेबस क्या रहेगा, तो दोस्तों उसके लिए हमने एक ऑलरेडी वीडियो डाल रखा है जिसका लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, updated Infosys exam pattern and syllabus for the batch of 2022। दोस्तों इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्रिपरेशन मटेरियल चाहिए तो दोस्तों हमने सैंपल पेपर भी अपने, आ, अपने चैनल पर पोस्ट कर रखा है।
तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, मैंने आपको ये सारी डिटेल्स बता दी, लास्ट डेट बता दी और परसेंटेज क्राइटेरिया दोस्तों 60 परसेंटेज ही रहेगा इस साल। बट दोस्तों सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि will they upgrade the package this time. तो दोस्तों 80% चांसेस हो सकते हैं, यस। जो जो दोस्तों अच्छे मार्क्स लाता है या फिर कुछ अच्छी तरीके से टेस्ट देता है तो दोस्तों Infosys, मैं पक्का नहीं कह रहा बट दोस्तों 80% चांसेस हैं कि आगे चलकर आपको Infosys अपग्रेडेशन वाले पैकेज के लिए भी एक कोडिंग टेस्ट आपका करवा सकता है। हाँ दोस्तों पैकेज आपका ऐसे इंप्रूव नहीं होगा, उसके लिए दोस्तों आपको कोडिंग टेस्ट देना होगा। कोडिंग टेस्ट में भी दोस्तों वो लोग आपको दो प्रोफाइल देते हैं, DSE that is digital specialist engineer और दोस्तों एक एसपी प्रोफाइल होती है। इसका दोस्तों पैकेज है 6.25 एलपीए है, इसका दोस्तों 8 एलपीए का पैकेज है। तो दोस्तों आपका 3.6 एलपीए से आपका 6.25 एंड 8 एलपीए भी इंक्रीज हो सकता है, बट दोस्तों उसके लिए ये लोग अलग से कोडिंग टेस्ट भी करवा सकते हैं। तो दोस्तों इस चीज का आपको ध्यान रखना है। बाकी दोस्तों मैंने आपको बता दिया 2022, 21, 2019 के लिए एक बार फिर से हायरिंग आ चुकी है। तो मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट यार, इसमें जरूर अप्लाई करिएगा और जितना हो सके दोस्तों इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, जूनियर भाई बहनों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।